आज से करीब एक हज़ार साल पहले, यानी कि करीब एक हज़ार बीस के आसपास, उस समय Switzerland में एल्प्स माउंटेन है जो, जैसे इंडिया में हिमालयाज़ हैं, उसी तरीके से Switzerland में एल्प्स माउंटेन है। तो उन पहाड़ों को पार करके जितने भी श्रद्धालु हैं, जितने भी पर्यटक होते थे वहाँ के, पिलग्रिम्स जिन्हें कहते हैं, वो उन पहाड़ों को पार करके Switzerland में रोम को जाते थे। तो वो पहाड़ बहुत ऊंचे हैं, लगभग पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई पे उनकी है उन पहाड़ों की। तो वहाँ पे बहुत बर्फ़ के तूफ़ान आते हैं, एवलांचेस आते हैं। तो जो भी पर्यटक होते थे वो अक्सर फंस जाया करते थे उन बर्फ़ के तूफ़ानों में, एवलांचेस में। तो उनकी मदद के लिए एक सेंट थे जिनका नाम था बर्नार्ड। तो उन्होंने वहाँ पे अपनी एक कुटिया स्थापित की और उन्होंने उनको निकालने का काम जारी किया। जो भी लोग वहाँ पे फंसते थे उनकी मदद के लिए वहाँ पे आ गए थे, लेकिन उनके अकेले के लिए ये बहुत ज़्यादा टफ पड़ रहा था। तो उन्होंने एक ब्रीड का ईजाद किया जिसका नाम है saint bernard. उन्हीं के नाम पे इस ब्रीड का नाम रखा गया है saint bernard. और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस ब्रीड को सेंट ने डेवलप किया है और विद टाइम बहुत अदर सेंट्स ने हेल्प करके एक ब्रीड डेवलप की जिसका नाम saint bernard रखा गया है। और जैसा इसका नाम है वैसे ही इसके काम है। बहुत ही शांत ब्रीड है, अपार्टमेंट के लिए बहुत ही अच्छी है और ज़्यादा इसे भौंकना पसंद नहीं होता है। और अगेंस्ट द पॉपुलर बिलीफ ये रशिया का नहीं है, ये Switzerland का डॉग है और इसके सूंघने की शक्ति कमाल की है। ये करीब 10 फीट गहरी बर्फ़ में भी इंसानों को या किसी भी चीज़ को सूंघ लेता था और उसके बाद उसका रेस्क्यू किया जाता था। बात करते हैं इसके ग्रुप की, तो ये वर्किंग ग्रुप का डॉग है और साइज़ 26 से 30 इंचेस, ये एवरेज साइज़ लिखा हुआ है। मैंने तो इससे ज़्यादा बड़े डॉग्स देखे हुए हैं, 26 से 30 इंच तो एवरेज साइज़ है, इससे ज़्यादा जाते हैं ये। वेट 50 से लेकर 80 किलो तक और लाइफ स्पेन भी अच्छा खासा है, 8 से 10 साल का। फिज़िकल नीड्स ज़्यादा नहीं होती है, एनर्जी ज़्यादा होती नहीं है इनमें, मतलब एनर्जी होती है लेकिन यूज़ करना पसंद नहीं करते हैं इससे ज़्यादा एनर्जी को, बैठे रहते हैं ज़्यादातर। इंटेंस भी 2 स्टार है, एक्सरसाइज की नीड्स ज़्यादा होती नहीं है, दिन भर में 1 घंटा अगर आप वॉक करा लो तो मोर देन इनफ है वो। और खेलना चाहते हैं तो हाँ बिल्कुल खेलना चाहते हैं, आपके साथ घुल मिल के रहना चाहते हैं, ये इनकी क्वालिटी है। ये देखिए सबसे बढ़िया कॉलम तो ये है, affectionate with family 5 star, kid friendly, dog friendly 5 star, friendly towards strangers, हर चीज़ में 5 स्टार है। क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया था सेंट डॉग है, एकदम सेंट रहा है नेचर से, भौंकता भी बहुत कम है और जो मतलब कि इस टाइप के डॉग्स को पसंद करते हैं उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया है कि जो बिल्कुल रिलैक्स रहते हों, ज़्यादा परेशान ना करते हों, छोटी सी जगह में भी रह जाएँ।
जी हाँ, डॉग्स बहुत बड़ा है लेकिन छोटी सी जगह में भी रह जाता है। अपार्टमेंट के लिए बढ़िया मानते हैं इसे। बात करें ग्रूमिंग की तो शेडिंग बहुत ज़्यादा होती है, डबल कोट होता है, बाल बहुत होते हैं इसके और शेडिंग भी बहुत करता है। ड्रूलिंग की तो बात मत करो, थूक निकलते रहता है इसके मुंह से, निकलते रहता है, लार बहते रहती है और ईजी टू ग्रूम बिल्कुल नहीं है। जनरल हेल्थ इसको हिप डिस्प्लेसिया जिसे बोलते हैं उसकी प्रॉब्लम रहती है, इसलिए अगर आप ले रहे हो इसे तो इसकी लाइनेज एक बार देख लेना। जेनेटिक डिसीज़ होती है हिप डिस्प्लेसिया जो बोलते हैं उसे। तो अगर इसके कभी फादर और किसी ग्रैंड पेरेंट को अगर वो है तो फिर आपको वो डॉग नहीं लेना है, क्योंकि ये जेनेट जेनेटिक डिजीज़ होती है। और पोटेंशियल फॉर वेट गेन कहें तो बिल्कुल पोटेंशियल रहता है। एक काउच पोटैटो डॉग है ये। And final thing is size. Size तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। इनफैक्ट टॉप थ्री अगर वर्ल्ड के लार्जेस्ट डॉग्स की बात की जाएगी तो उसमें saint bernard का नाम भी लिया जाएगा। एंड या इजी टू ट्रेन नहीं है, टू स्टार दिए हुए हैं, लेकिन मेरा मानना है कि आप ट्रेन कर सकते हैं इसे। It all depends on you. Intelligence में फोर स्टार है। पोटेंशियल फॉर माउदनेस, माउदनेस का मतलब ये रहता है कि अपने मुंह का कितना यूज़ करते हैं, तो मुंह का यूज़ एवरेज करते रहते हैं ये, मतलब चीज़ों को चबा सकते हैं आपके वहाँ पे। प्रे ड्राइव बिल्कुल नहीं है, पीछे करना, पीछे पड़ना, किसी डॉग को काटना, ऐसे चीज़ें, किसी जानवर को नुकसान पहुँचाना, ये इनका काम नहीं होता है। टेंडेंसी टू बार्क और हाउल बहुत कम भौंकते हैं। और वेंडरलस्ट पोटेंशियल का मतलब ये है कि मतलब डॉग कई होते हैं जो घूमते घूमते भटक जाते हैं, ज़्यादा ही उन्हें घूमने का शौक़ होता है, तो फिर ये इसमें डॉग में नहीं है इतना ज़्यादा। आप अपने पास पालिए इसे, आपकी जगह पे एक जगह पे रहना इसे पसंद है। अब बात करते हैं कुछ और फैक्टर्स की, जैसे कि ठंडी जगह के डॉग हैं तो ठंडे में आराम से रह सकते हैं, फाइव स्टार हैं ठंडे में रहने के लिए, लेकिन गर्मी में थोड़ी दिक्कत आती है। बाकी अपार्टमेंट लिविंग के लिए बहुत बढ़िया है। भौंकना कम पसंद होता है, लेकिन अगर आप इन्हें चाहते हैं कि भौंकना चाहें ये भौंकें करके, तो आपको इन्हें साइलेंट जगह पे रखना है बचपन से ही और सोशलाइज कम करना है। अब बात करते हैं एक फाइनल और इम्पोर्टेंट चीज़ की। ये टॉप टेन में आते हैं मोस्ट ड्रूलिंग डॉग्स में, और इवन मैं आपको बताऊं तो टॉप टू में ये डॉग आते हैं, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें।
उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर आपके पास saint bernard है तो उसके करेक्टरिस्टिक्स के बारे में हमें और बताएं कमेंट के माध्यम से। धन्यवाद।